एक छोटे से गाँव में अर्जुन नाम का एक लड़का रहता था। अर्जुन बहुत ही मेहनती और होशियार था, लेकिन उसके परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। उसके पास स्कूल जाने के लिए पैसे नहीं थे, फिर भी उसने हार नहीं मानी। अर्जुन ने गाँव के बड़े पेड़ के नीचे बैठकर पढ़ाई करने का निश्चय किया। उसके पास पुराने और फटे पुराने किताबें थीं, लेकिन उसने उन्हीं से सीखना शुरू किया। गाँव के लोग उसकी लगन और मेहनत देखकर हैरान रह गए। अर्जुन हर दिन सुबह से शाम तक पढ़ाई करता और जो भी जानकारी मिलती उसे आत्मसात कर लेता। एक दिन गाँव के स्कूल के प्रधानाध्यापक ने अर्जुन को पढ़ाई करते हुए देखा। उन्होंने अर्जुन की मेहनत और लगन की सराहना की और उसे स्कूल में फ्री में पढ़ाई करने का मौका दिया। अर्जुन ने इस अवसर को दोनों हाथों से थामा और दिन रात मेहनत करने लगा। कुछ सालों बाद अर्जुन ने अपनी मेहनत और समर्पण के बल पर गाँव की ही नहीं, पूरे जिले की सबसे बड़ी परीक्षा में टॉप किया। उसकी सफलता की कहानी हर तरफ फैल गई और अर्जुन गाँव के बच्चों के लिए प्रेरणा बन गया। यह कहानी हमें सिखाती है कि परिस्थिति चाहे कितनी भी कठिन क्यों ना हो, अगर हमारे अंदर मेहनत और लगन है तो हम किसी भी मंजिल को पा सकते हैं। छोटे कदम उठाकर भी बड़ी सफलता हासिल की जा सकती है।